ओ प्रेम से बोलो, सारे बोलो, मिलकर बोलो, मिलकर बोलो, ना प्रीत है ना दुश्मनी कोई, ये तो लेखत की बद्मानी है पिता के दिल में जख्म कितने है, मा की आँखों में कितना पानी है पूत का पूत सुने बहुत तेरे माता सुनी ना आती एक नहीं लाइन, यहावात है हमिद कॉसिक जी इस लाइन को सभी याद रखिए, पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी, सुनिए गाए पूत का पूत होता, पूत का पूत होता, माता नहीं कुमाता, जैसी हो जिसकी माता सब को में सर जुकाता, पूत का पूत होता, माता नहीं कुमाता पूत का पूत होता, माता सहीं कुमाता याँ अब ये कहानी यहां से सुरू होती है सुनिए का सब द्यान चाहूंगा में एक बात है एक बार हमारे प्रदान जी के लिए जोड दर्व ताली बजा दीजिए जाए हो पाने को पुत्र चाह में हरतर पड़ा थी माँ आता है पुत्र गर्व में तो मुश्कुरा थी माँ नौ महीने उसको गर्व में जुला जुला थी माँ पैदा जो होता मौत जे भी खेल जाती माँ पैदा जो होता मौत जे भी खेल जाती माँ पैदा जो होता मौत जे भी खेल जाती माँ और उसको पड़ा लिखाके काविल बनाती मां उसको पड़ा लिखाके काविल बनाती मां बेटे का चेहरा देख करके जूम जाती मां हर मापाप की एक खाई सोती है क्या सुलिएगा बर्दान जी क्या खाई सोती है जब होगी इसकी शाधी जब होगी इसकी साधी तो मां से बनों की तादी मां से बनों की तादी मुश्किल से सब को ऐसा मुश्किल से सब को ऐसा खुशियों का वक्त आ तो जी जब हाता सही को आता गेता कमूते होता नहीं जब उस बेटे की शाधी हो जाती है शाधी के बाद क्या होता है यह हो मिरी भी इस शाधी के बाद घर में एक लक्षमी आई वो घर की लक्षमी है वेटी नवराई आकर के लक्षमी ने उस घर को सजाया अपना विद्यान मात के चर्णों में लगाया नवरात्री के नो दिन वरत करती लक्षमी दिन रात मा के पेरों में पढ़ती लक्षमी यह तो शाधी के बाद लक्षमी जी का हाल अब श्रीमान जी का क्याल हो गया ठीक भी या सुनिएगा शाधी के बाद दुनिया के कुल एमालों में वो पुत्र पड़ गया दुनिया के कुल एमालों में वो पुत्र पड़ गया जुवाबा सौख पीने का मस्तक पे चड़ गया और यही नहीं डिगे वाई और भी तरह क्यों हुई उसकी लड़ने भी लग गया था पतनी के साथ में लड़ने भी लग गया था पतनी के साथ में दो तीन बजे आता था घर को रात में तो तीन बचे आता घरको रात में लगाती पूजा में मन लगाती और चोती को जगमाती रहती थी मगन मन में और उस लक्षमी का चेहराव्य मोश्कुराता रहती थी मगन मन में लगे आता घरको जगमाती रहती थी मगन मन में और सुनी फिर दुर का अश्टमी का उसे ध्यान आ गया इसको उस लक्षमी जी को फिर दुर का अश्टमी का उसे ध्यान आ गया पीली शराब पुत्र को अभिमान च्छा गया उस लक्षमी ने घर में मा की जोत जगाई भोजन कराने लांगुरा और कन्या बुलाई वो पुत्र बोला गुस्से में क्यों खौज बुलाई मैं तो पटास सुर्फिके क्वाटर से काम चला रहूँ तु इतना महेंगा भी जला रही है तुझे सर्म नहीं आ रही वो पुत्र बोला गुस्से में क्यों खौज बुलाई मारी है लाद जोट में चट जोट गिराई गिरतेगी है जोटी को गिरतेगी है जोटी को ये कैसा सित्म हुआ उस पुत्र का भी देखना पल में खत्म हुआ कहने लगा के लक्षमी जी ये क्या बात हो गई और अभी अभी दिन था और अभी राख हो गई रोने भी लग गया वो धर्ती पे गिर गया उस वक्त लक्षमी का दिमाग फिर गया क्या दिमाग फिरा के जोटी तुरत उठाई जोती तुरत उठाई और मां से लगनी लगाई कहने लगी के मिया इनको छमा भी कर दो तुम हो तया की दागा इनको छमा भी कर दो तुम हो जाया की दागा इस दया की दागा ने फिर क्या किया इस रह्म की जननी ने देखो रह्म खा लिया बर्पूर नूर नेनो में इस माने दा दिया ये नैना देवी तब से विख्यात वो गई घर घर में पूजा होने की शुरुआत हो गई घर घर में पूजा होने की शुरुआत हो गई शर्मा बिजेंद्र काते और मा से लगन लगाते लला वजाम तेरी लला वजाम तेरी बेटे नही सुनाता जैसी हो जिसकी माता सबको में सर जुताता पूत कपूत होता माता नहीं कुमा पूत कपूत होता तो माता नहीं कुमा पूता जोरदार दालिया एक बार